जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mukesh Mahendra education पर। सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। और देखिएगा, हमने जो है भूगोल के अंदर दो बुक है, मानव भूगोल के मूल सिद्धांत और भारत लोग और अर्थव्यवस्था, जिसमें जो मानव भूगोल के मूल सिद्धांत है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। और अब जो है भारत लोग और अर्थव्यवस्था का ये चैप्टर नंबर टू है, जिसका नाम है मान आपके देख सकते हो प्रवास के प्रकार, कारण और परिणाम। इससे पहले जो चैप्टर लगता है वो जनसंख्या, वितरण, घनत्व, वृद्धि और संगठन, वो हमने पहले करवा रखे हैं, प्लेलिस्ट के अंदर हमने डाल दिए हैं। चल ठीक है, और ये दूसरा चैप्टर है आपके प्रवास के प्रकार, कारण और परिणाम। चलो तो हम इस, इस चैप्टर में यही अध्ययन करने वाले हैं कि आखिर प्रवास क्या होता है। ठीक है, प्रवास के प्रकार कौन कौन से हैं, प्रवास के कारक बताइएगा, प्रवास के परिणाम, ठीक है, यही बात करने वाले हैं प्रवास की धाराओं के बारे में। तो प्यारे मित्रों, एक बार आप सभी जो है वो क्लास को लाइक और शेयर करें, ठीक है। नोट्स अगर आपको चाहिए, मैं तो कहता हूं कि सभी के पास नोट्स होने चाहिए, किसी ऐप पर जाने की जरूरत नहीं है। यूट्यूब पर मैं निःशुल्क आपकी तैयारी करवा रहा हूं, ठीक है, जो मैं करवा रहा हूं हंड्रेड परसेंट आप नोट कर लेना, और यही से सभी प्रश्न छपने वाले हैं। पिछली बार भी हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा रहा है और अब की बार भी अच्छा ही रहेगा। आपको क्या करना है, देखो मैं भूगोल, ठीक है, Geography, पॉलिटिक्स और हिस्ट्री, ये तीन सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, तो इन सभी के नोट्स आपके पास होने चाहिए। भूगोल के आपको कंप्लीट नोट्स आपको साठ रुपए के अंदर मिल जाएंगे, ठीक है, और ये नोट्स आपको व्हाट्सएप पर मिलेंगे, देख सकते हो नोट्स साठ रुपए के अंदर पूरे भूगोल के नोट्स मिल जाएंगे। व्हाट्सएप नंबर ये है eight nine double five double six one three zero one, नवासी पचपन छियासठ तेरह जीरो एक, इन नंबरों पर आप मैसेज कर देना या व्हाट्सएप पर आपको ई बुक के रूप में मिलेंगे, तो वहाँ आप ई मित्र पर जाके प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, बाकी आप मोबाइल में भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। चलो तो नोट्स आप सभी ले लेना, साठ रुपए के अंदर कंप्लीट मिल जाएंगे, दोनों बुक आपको कंप्लीट साठ रुपए के अंदर मिल जाएगी, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो प्रवास के प्रकार, कारण और परिणाम। सबसे पहले देखो प्रवास की परिभाषा आपको पूछी जाएगी कि आखिर प्रवास कहते किसे हैं। तो प्रवास इसकी परिभाषा पूछी जाएगी तो परिभाषा पे लिखो, ठीक है, प्रवास की परिभाषा। तो प्रवास में देखो सबसे पहले आप ये चित्र देखो, इस चित्र में जो है प्रमुख जो आपको नजर आ रहा है, देखो ये अपने जो सामान जो है जो उसको लेकर रवाना हो रहे हैं, अपने प्रारंभिक स्थान, अपने मूल स्थान को छोड़कर ये किसी दूसरे स्थान पर जाना जा रहे हैं, ये कर रहे हैं प्रवास, ठीक है। अपने सब सामानों को, जो कीमती कीमती जो सामान हो सबको लेकर किसी दूसरे स्थान पर ये पलायन हो रहे हैं। तो ये देख सकते हैं इस प्रकार से ये प्रवास। अब यहाँ पर प्रवास की परिभाषा देखो, परिभाषा हम किस प्रकार लिखें, तो इसमें आप परिभाषा लिखेंगे कि देखिएगा एक या एक या एक से अधिक, एक या एक से अधिक व्यक्तियों का व्यक्तियों का, आप देख सकते हैं इसमें एक या एक से अधिक व्यक्तियों का एक स्थान से दूसरे स्थान, एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, दूसरे स्थान पर जाना क्या कहलाएगा? प्रवास कहलाएगा। ठीक है, एक या एक से अधिक व्यक्तियों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना और स्थायी रूप से बस जाना क्या कहलाएगा? प्रवास कहलाएगा। ठीक है, एक या एक से अधिक व्यक्तियों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना तथा स्थायी रूप से बस जाना, बस जाना प्रवास कहलाता है, प्रवास कहलाता है। ये परिभाषा याद कर लेना, या फिर अगर ये परिभाषा हुए याद तो कर सकते हो, अगर ये याद नहीं हुए तो इसी के जो है दूसरी परिभाषा मैं लिखवा देता हूँ। अगर ये याद हुए तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये याद नहीं होती है तो दूसरी परिभाषा भी याद कर सकते हो आप। ठीक है, चलो दूसरी परिभाषा क्या है, अथवा के अंदर आप अथवा में जो है इसकी दूसरी परिभाषा याद कर सकते हैं। अथवा, अथवा में लिख सकते हो व्यक्तियों का, व्यक्तियों का एक भौगोलिक, भौगोलिक इकाई से, व्यक्तियों का एक भौगोलिक इकाई से दूसरी भौगोलिक, व्यक्तियों का एक भौगोलिक इकाई से दूसरी भौगोलिक इकाई में जाकर बस जाना, जाकर बस जाना क्या कहलाएगा? प्रवास। ठीक है, तो ये परिभाषा भी लिख सकते हैं कि एक या एक से अधिक व्यक्तियों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना प्रवास कहलाता है, या एक भौगोलिक इकाई से दूसरी भौगोलिक इकाई में जाकर बस जाना क्या कहलाएगा? प्रवास कहलाएगा। बस ये दोनों परिभाषा जो भी आपको अच्छी लगे वो आप इनको याद कर लेना। ठीक है, ये आपको याद कर लेना दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रवास की परिभाषा याद कर लेना। और यहाँ से प्रश्न क्या बन सकता है, और यहाँ से बन सकता है कि देखो प्रवास की बात कर रहे हैं तो प्रवास को क्या कह सकते हैं, ये क्या है? ये प्रवास है। ये क्या है? ये प्रवास है।
ठीक है, प्रवास को और क्या कह सकते हैं? प्रवास को जो है प्रवसन कह सकते हैं, प्रवसन। प्रवास का दूसरा नाम क्या है? प्रवसन। प्रवास को हम क्या कह सकते हैं? जनसंख्या का स्थानांतरण। जनसंख्या, जनसंख्या का स्थानांतरण। अगर शॉर्टकट में अगर आप इसकी परिभाषा याद करना चाहो तो ये याद कर सकते हैं कि जनसंख्या का स्थानांतरण ही प्रवास कहलाता है। अगर ये परिभाषा याद नहीं होती तो शॉर्टकट में ये भी कर सकते हैं कि प्रवास जनसंख्या का स्थानांतरण, जनसंख्या का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना प्रवास कहलाता है, जनसंख्या का स्थानांतरण। ठीक है, क्या कहलाएगा? प्रवास कहलाएगा। अब देखो प्रवास जो है, प्रवास ये ध्यान रखें, ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछा जाता है क्या प्रवास मौसमी हो सकता है? हाँ, प्रवास जो है, प्रवास, प्रवास स्थायी भी हो सकता है, प्रवास जो है स्थायी भी हो सकता है, प्रवास अस्थायी भी हो सकता है। ध्यान रखें, प्रवास स्थायी भी हो सकता है, प्रवास अस्थायी भी हो सकता है, तो प्रवास मौसमी भी हो सकता है, हो सकता है। ये ध्यान रखें दोस्तों, ऑब्जेक्टिव में यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि क्या प्रवास स्थायी होता है? नहीं, प्रवास स्थायी भी हो सकता है, अस्थायी भी हो सकता है और मौसमी भी हो सकता है। तो कुल मिला के ये थोड़ा सा आप जो है इनको नोट कर लेना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बस इस चैप अभी हमने कुछ नहीं जाना, अभी हमने ये जाना कि प्रवास कहते किसे हैं। आगे बात समझ में, तो प्रवास यहाँ पर छोटा सा टॉपिक है और यहाँ से प्रश्न बनेगा प्रवास से क्या तात्पर्य, प्रवास कहते किसे हैं, तो बस इसको आप नोट कर लो। चलो तो फिर हम आगे देखते हैं। अब आपके सामने है प्रवास के प्रकार, कि प्रवास के मुख्य रूप से कितने प्रकार हैं। तो प्रवास के दो प्रकार हैं, एक तो है आपके सामने अंतर्राष्ट्रीय प्रवास और दूसरा है आंतरिक प्रवास। वैसे इस प्रकार से आपके जो बुक में देखोगे तो आपको नजर नहीं आएगा, लेकिन मैंने जब पढ़ा है चैप्टर को, ठीक है, तो बीच में से ये पॉइंट उठाए मैंने, एक तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास या आंतरिक प्रवास। वैसे आपको डायरेक्ट मिलेगा उत्प्रवास और अप्रवास, लेकिन थोड़ा सा डिटेल से पढ़िएगा, ठीक है। यहाँ पर प्रवास के प्रकारों में देखो, सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय प्रवास और आंतरिक प्रवास, ये आपको याद करना है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास का मतलब क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय प्रवास देश के बाहर और अन्य देशों के अंदर जो प्रवास होता है वो होता है आपके अंतर्राष्ट्रीय प्रवास, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास देश के बाहर और अन्य देश के अंदर जो प्रवास होता है वो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास होता है। जैसे हमारा भारत देश है, अब हम भारत को छोड़कर कहीं अमेरिका जा रहे हैं, वहां जाकर स्थायी रूप से बस जा रहे हैं, तो ये देश के बीच जो प्रवास हो रहा है ये क्या है? ये हमारा अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है। और अंतर्राष्ट्रीय प्रवास और इधर देखो आंतरिक प्रवास, और इस आंतरिक प्रवास को हम क्या कह सकते हैं? इस आंतरिक प्रवास को ही हम प्यारे मित्रों क्या कह सकते हैं? राष्ट्रीय प्रवास। क्या कह सकते हैं इसे? राष्ट्रीय प्रवास। तो ध्यान रखें, इसे राष्ट्रीय प्रवास भी कह सकते हैं।
राष्ट्रीय प्रवास भी इसे कह सकते हैं, ये ध्यान रखना है, इसे राष्ट्रीय प्रवास भी कह सकते हैं। तो आंतरिक प्रवास ये देश के भीतर, मतलब देश के अंदर जो प्रवास होता है वो होता है आंतरिक प्रवास, ठीक है। अब यहाँ पर देश के बाहर अन्य देशों के जो अंदर वो प्रवास जो हो रहा था वो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है। और अंतर्राष्ट्रीय प्रवास के दो प्रमुख प्रकार हम कह सकते हैं, एक तो है उत्प्रवास और एक है आप्रवास। उत्प्रवास का मतलब क्या होता है? उत्प्रवास का मतलब होता है जहां से प्रवासी जाते हैं, ठीक है, जहां से प्रवासी जाते हैं। मतलब दोस्तों जैसे अपन भारत भारतीय हैं, ठीक है, जैसे मैं इस राजस्थान को, इस स्थान को छोड़कर, ठीक है, अपने राजस्थान राज्य को इसको छोड़कर मैं किसी दूसरे देश या किसी दूसरे अपने राज्य की बात करूँ, मैं राजस्थान से छोड़कर जैसे मैं एमपी जा रहा हूँ, मध्य प्रदेश जा रहा हूँ, तो जिस स्थान को मैंने छोड़ा वो है उत्प्रवास, ठीक है। जहाँ से प्रवासी जाते हैं, जिस स्थान को मैंने छोड़ा वो तो हो गया उत्प्रवास, और अप्रवास मतलब आता हुआ, ठीक है, जहाँ प्रवासी आते हैं, आप आ से पता लगा लो भाई, आ मतलब आते हैं, जहां प्रवासी आते हैं वो होता है अप्रवास। समझ गए मेरी बात, ठीक है। तो ये उत्प्रवास और अप्रवास डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से बन सकता है, ठीक है। आगे बात समझ में, चलो अब देखो जो आंतरिक प्रवास है, ये देश के अंदर जो प्रवास होता है प्रमुख राज्यों के बीच, देखो ये अंतर्राज्यीय अंतःराज्यीय प्रवास होता है और एक होता है अंतर्राज्यीय प्रवास। अब ये दोनों में अंतर है, दोनों में देखो ये जो अंतःराज्यीय प्रवास होता है ये राज्य के अंदर प्रवास हो, राज्य के अंदर प्रवास होता है। कहने का मतलब भाई जैसे राज्य के हर एक राज्य के अंदर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हैं, अलग अलग जिले हैं, तो जिले के अंदर आपस में जो प्रवास होगा, ठीक है, जैसे ब्यावर से जयपुर, जयपुर से अलवर, अलवर से भरतपुर, ये जो प्रवास है राज्य के अंदर, तो राज्य के अंदर होने वाले प्रवास को हम कह सकते हैं अंतर्राज्यीय प्रवास। उसी प्रकार अंतर्राज्यीय प्रवास एक राज्य से अन्य राज्य में प्रवेश, एक राज्य से दूसरे राज्य में जो प्रवेश है वो कहलाता है आपके अंतर्राज्यीय प्रवास। तो ये दोनों आपको यहाँ पर समझना है। तो बिल्कुल मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा प्रवास के प्रकार। प्रकारों में आपके एक तो हो गया अंतर्राष्ट्रीय प्रवास और एक हो गया आंतरिक प्रवास। अब यहाँ पर कुछ मैंने सोचा कि उत्प्रवास और अप्रवास, इसी से मुझे याद आया एक उद्गम स्थान, एक गंतव्य स्थान, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा समझ लो, ये वैसे मैं लिखवा देता हूँ आपको। देखो एग्जाम में पूछा गया है, दो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, महत्वपूर्ण बिंदु जो कि आपको यहाँ से देखो वैसे सबको पता होता है, लेकिन इसमें कहीं कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें। महत्वपूर्ण बिंदु देखो, महत्वपूर्ण बिंदु में देखो, एक को एक तो आप ये क्या लिखे, ट्रिपल हो गया क्या, चलो हाँ, तो सबसे पहले बिंदु में लिख मैं लिखूं उद्गम स्थान, उद्गम उद्गम स्थान। एक तो होता है उद्गम स्थान और एक होता है गंतव्य स्थान। एक तो हो गया उद्गम स्थान और दूसरा कौन सा हो गया, गंतव्य स्थान। उद्गम स्थान और गंतव्य स्थान। देखो जहां से लोग चलते हैं, जहां से लोग चलते हैं, चलते हैं, या फिर कह सकते हैं जहां से लोग अपना मूल स्थान छोड़ते हैं, मूल स्थान छोड़ते हैं, वो होता है हमारा उद्गम स्थान। समझ गए? यहां पर दो परिभाषा है, मैंने यहां पर देखो दो ऊपर वाले समझ में आ गया हो, जहां से लोग चलते हैं, जैसे मैं ब्यावर से हूं तो मैं ब्यावर को छोड़कर मैं जयपुर जा रहा हूं, तो मतलब मैंने ब्यावर को छोड़ा, यानी मैं ब्यावर से जा रहा हूं, मतलब ये मेरा उद्गम स्थान है, ठीक है, ये मेरा उद्गम स्थान है, मैं इस उद्गम स्थान को छोड़कर जा रहा हूं, और जहां मैं जयपुर जा रहा हूं, मैं कहीं भी जा रहा हूं, जहां मैं पहुंच गया वो मेरे लिए गंतव्य स्थान है, जहां मैं गमन कर गया, ठीक है। तो उद्गम स्थान का मतलब समझ गए, और गंतव्य स्थान का मतलब होता है जहां लोग गमन करते हैं, या फिर जहां लोग पहुंचते हैं, ये हो गया गंतव्य स्थान। तो मेरे हिसाब से अब कोई आपके डाउट नहीं होगा, बिल्कुल समझ में आ गया होगा उद्गम स्थान और गंतव्य स्थान। ओके, चलो अब देखते हैं प्रमुख आगे। आगे है आपके सामने प्रवास की धाराएं। अब जो है प्रमुख प्रवास होता है, प्रवास आखिर कहाँ कहाँ होता है? तो प्रवास जो है, प्रवास का मतलब समझ गए, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। आखिर प्रवास किन कारणों से होता है? प्रमुख देखो प्रवास के अब कारण भी बात करेंगे, परिणाम भी देखेंगे, सब देखने वाले हैं। तो वैसे मेन मेन पॉइंट आप याद करें। देखो प्रवास के प्रमुख धाराएं, तो प्रवास जो है प्रमुख चार धाराओं के रूप में है। सबसे पहले गांव से गांव, विलेज से गांव से गांव, विलेज टू विलेज, गांव से गांव। और दूसरा होता है प्रवास, वो होता है आपके गांव से शहर, गांव से शहर, गांव से शहर। और तीसरा जो प्रमुख प्रवास होता है वो होता है प्यारे मित्रों शहर से गांव, बहुत कम होता है ये, शहर से गांव। और चौथा होता है प्रवास शहर से शहर, ठीक है, ये ध्यान रखें। प्रवास गांव से गांव, गांव से शहर, शहर से शहर, शहर से गांव, ये प्रमुख क्या है? तो ये महत्वपूर्ण प्रवास के क्या हैं? चार धाराएं हैं। गांव से गांव, गांव से शहर, शहर से गांव और शहर से शहर। ठीक है, अब कारण भी जानेंगे आखिर गांव से गांव। देखो जैसे लड़की है तो लड़की की जो शादी है वो एक गांव से दूसरे गांव करवा दी जाती है, तो ये एक प्रवासी हो गया गांव से गांव। या फिर कोई लड़की है उसकी शादी जो है वो गांव से शहर में करवा दी, तो वो गांव से शहर वो हो गया प्रवास। ठीक है, किसी लड़की की शादी शहर वाली लड़की की शादी गांव में करवा दी, तो ये शहर से गांव, ये प्रवास हो गया। कोई शहर से शहर, ये हो गया। या फिर या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं भाई, रोजगार की तलाश में कोई लोग जो है गांव से शहर में जा रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई शहर से किसी शहर को छोड़कर किसी दूसरे शहर में जा रहा है तो रोजगार की तलाश में, तो इस कारण से ये प्रवास होता है। ठीक है, तो आपको कुल मिला के ध्यान रखना, प्रवास के चार दरे हैं, गांव से गांव, गांव से शहर, शहर से गांव, शहर से शहर। ओके, चलो अब यहाँ पर देखो महाराष्ट्र हुआ, एक आपके महाराष्ट्र है, दिल्ली है, गुजरात है और हरियाणा। ये जो राज्य हैं इन राज्यों में सबसे ज्यादा प्रवासी आते हैं। ठीक है, जैसे राज्य उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान इत्यादि राज्यों के जो प्रवासी होते हैं, मतलब राज्य रा, उत्तर प्रदेश हो गया, एक राजस्थान हो गया, एक बिहार हो गया, यहाँ के जो प्रवासी हैं वो प्रमुख इन राज्यों के अंदर जाते हैं, इन राज्यों के प्रवासियों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं कि महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा जैसे जो राज्य हैं वो उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान इत्यादि राज्यों के प्रवासियों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। अब क्यों आकर्षित करते हैं? आकर्षित करने के पीछे रीजन ये हो सकता है कि वहां पर अच्छी स्वास्थ्य सेवा होगी, अच्छी शिक्षा का स्तर उच्च होगा, ठीक है, वहां पर रोजगार रोजगार होगा। इस तरीके से प्रवासियों में महाराष्ट्र राज्य का प्रथम स्थान है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि किस राज्य का जो है प्रथम स्थान है प्रवासियों में, तो वो है आपके दोस्तों याद रखें very very important Maharashtra. Maharashtra राज्यों में सर्व प्रवासियों में महाराष्ट्र राज्य का प्रथम स्थान है, यानी सबसे ज्यादा जो सर्वाधिक जो प्रवासी आते हैं वो कहाँ आते हैं? महाराष्ट्र के अंदर। ओके, ये याद रखें बिल्कुल। अब बात करते हैं प्रमुख आगे, आगे देखिएगा प्रवास के कारण। अब हम बात कर लेते हैं प्रवास के कारण, आखिर प्रवास जो है वो किन कारणों से होता है। देखो प्रवास जो है वो आजीव आजीविका हेतु, ठीक है, प्रवास जो है रोजगार हेतु, मतलब लोग जो है रोजगार की तलाश में जो है, जैसे यहाँ अगर रोजगार उपलब्ध नहीं है तो हम इसी स्थान को छोड़ देंगे और किसी दूसरे स्थान पर चले जाएंगे और वहां पर स्थायी रूप से बस जाएंगे। ठीक है, जहां रोजगार मिल जाए, ठीक है, जहां आजीविका का साधन है तो वहां पर जो लोग अपना जीविका का उपार्जन आसानी से कर सकते हैं, ठीक है, तो वहां लोग जाना पसंद करेंगे। तो कहने का मतलब ये आजीविका भी एक प्रवास का महत्वपूर्ण कारण है। ठीक है, दूसरा है विवाह। अब विवाह करवा दिया जाता है किसी लड़के की शादी, ठीक है, किसी शहर में करवा दी जाती है, तो विवाह भी एक तरीके से प्रवास का कारण हुआ।
तीसरा है शिक्षा। अब देख, देख अधिकतर आप देखते होंगे गाँवों में, गाँवों में शिक्षा का अभाव है, ठीक है, तो गाँवों से लोग, आपको पता होगा अधिकतर लोग जो है वो शहरों की ओर प्लान कर रहे हैं। क्यों प्लान कर रहे हैं? क्योंकि गाँवों में शिक्षा स्वास्थ्य सेवाएं नहीं है, अच्छी कोचिंगें नहीं है, तो लोग जो है वो शहरों में जाना पसंद कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर अच्छी कोचिंग व्यवस्था, शिक्षा का जो स्तर है वो उच्च है, इस वजह से। तो शिक्षा भी एक तरीके से हम कह सकते हैं ये भी प्रवास का क्या है, एक प्रमुख कारण है। सुरक्षा, जहाँ अच्छी सुविधा सुविधाएं होगी तो वहाँ पर जो लोग ज़्यादा जाना पसंद करेंगे। तो कुल मिला के ये चारों पॉइंट थोड़ा याद रख लेना आप सभी कि भाई प्रवास के कारण कौन कौन से हैं, तो ये चारों पॉइंट आप लिख देना और इनके बारे में दो दो तीन तीन लाइनें जो है वो अच्छे से लिख देनी है, ठीक है। वैसे ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन इस चैप्टर से नहीं आने वाला है, ठीक है। और देखते हैं आगे। अब ये देखिएगा प्रवास के कारक, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से प्रश्न बनता है। देखो इस चैप्टर से जो प्रश्न बनते हैं मुझे पता है कहाँ से बनने वाला है। या तो पूछेगा प्रवास की परिभाषा, या पूरी पूछेगा आपको प्रवास के प्रमुख प्रकारों में, या फिर आपको जैसे उद्गम स्थान और गंतव्य स्थान जो मैंने बताया था वहां से बनने वाला है, ठीक है। और एक है आपके प्रवास के कारक। प्रवास के कारक दो होते हैं, एक तो होता है अपकर्ष कारक, एक होता है प्रतिकर्ष कारक। ये साथ साथ में आपको याद हो जाएगा। देखो प्रवास के अपकर्ष कारक, अपकर्ष मतलब अप, अप, अप यानी अपनी ओर आकर्षित करना, अपनी ओर आकर्षित करना। तो अपकर्ष कारक का मतलब क्या होता है? अपनी ओर आकर्षित करना। सीधे सीधे सरल सरल शब्दों के अंदर पहले लिख रखा है मैंने आपके सामने। और प्रतिकर्ष का प्रतिकर्ष कारक का मतलब क्या होता है? अपने मूल स्थान को छोड़ना, प्रतिकर्ष किसी स्थान को छोड़कर किसी दूसरे स्थान पर चले जाना, ये होता है प्रतिकर्ष। ओके, अब यहां पर देखो अपकर्ष जो है ना, अपकर्ष अपनी ओर आकर्षित करना, क्या कारण है, क्या रीजन है कि भाई वो अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, ठीक है। तो प्रमुख अपनी ओर आकर्षित करने के पीछे रीजन ये हो सकता है बेहतर रोजगार, ठीक है, किसी शहर में बेहतर रोजगार होगा इसलिए लोग वहां जाना पसंद करते हैं, ठीक है। वहां पर अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं मौजूद होगी इसलिए लोग जाना पसंद कर रहे हैं, वहां पर बेहतर शिक्षा होगी। अब इसी का अपोजिट ये हो गया प्रतिकर्ष। प्रतिकर्ष में लिख दो रोजगार का अभाव होगा इसलिए लोग छोड़ रहे हैं, रोजगार नहीं मिल रहा है लोगों को, या फिर स्वास्थ्य सेवाएं नहीं होगी, अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं नहीं है, छोड़ रहे हैं, ठीक है, बेहतर शिक्षा नहीं होगी, ये अपोजिट में है। जैसे जैसे अपने मूल स्थान को छोड़ना, अगर आखिर में अपने मूल स्थान को क्यों छोड़ रहा है, क्यों छोड़ रहा हूं मैं मूल स्थान को? क्योंकि यहाँ पर स्वास्थ्य सेवा ही नहीं है, रोजगार की तलाश में भटक रहे हैं, ठीक है, यहाँ रोजगार नहीं मिल रहा है इसलिए, और ये स्वास्थ्य सेवाएं ना होना। तो ये प्रमुख दोस्तों आपके समझ में आ गया होगा अपकर्ष और प्रतिकर्ष। बिल्कुल ईजी है, ज़्यादा कोई ठीक है समझने वाली बात है नहीं। अपकर्ष और प्रतिकर्ष, अपनी ओर आकर्षित करना, प्रतिकर्ष को मतलब छोड़ देना, ये प्रवास के प्रमुख कारक हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कारक है, ध्यान रखें, ठीक है। दोनों कारक आपको ध्यान रखने, प्रवास के कारक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलो अब देखते प्रमुख आगे।
आगे है आपके सामने प्रवास के परिणाम। अब प्रवास के परिणामों की बात करें कि भाई प्रवासी एक स्थान को छोड़कर किसी दूसरे स्थान पर जाते हैं जाते हैं तो आखिर परिणाम क्या निकलते हैं? तो देखो प्रमुख परिणाम है सबसे पहले आपके आर्थिक परिणाम, फिर जनांकीय परिणाम, फिर सामाजिक परिणाम भी देखेंगे, फिर जो है पर्यावरण संबंधी पर्यावरण भी पर्यावरण संबंधी परिणाम, पर्यावरण भी पर्यावरण संबंधी परिणाम भी देखने वाले हैं, ठीक है, पर्यावरणीय परिणाम। चलो तो देखो सबसे पहले है आपके सामने आर्थिक परिणाम। इसमें क्या होता है, आर्थिक का मतलब सीधा सा समझो ना, अर्थ पैसों से संबंधित, ठीक है, धन कमाने के लिए किसी स्थान पर जाएगा, दूसरे स्थान पर जाएगा अपने प्रारंभिक स्थान को छोड़कर, ठीक है। तो आर्थिक परिणाम में सीधा सा ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है कि जो प्रवासी बाहर जाकर कमाया हुआ धन, अभी बात आ गई ना, आर्थिक का मतलब सीधा सा पैसों संबंधित, जो प, प, जो है पेट पालन के लिए भाई, भरण पोषण के लिए, परिवार को चलाने के लिए अपने मूल स्थान को तो छोड़ना पड़ेगा ना, तो अपने मूल स्थान को छोड़कर धन कमाने के लिए किसी दूसरे राज्य या किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट, राज्य भी हम कह सकते हैं, देश भी हम कह सकते हैं, कमाने के लिए बाहर जा रहे हैं, ठीक है। जो प्रवासी बाहर जाकर कमाया हुआ धन अपने परिवार वालों को भेजता है तो उस धन को हुंडी कहते हैं। किसकी भाषा में? Geography की भाषा में। तो प्रश्न बन सकता है कि हुंडी किसे कहते हैं, तो इसमें आपको हुंडी किसे कहते हैं, तो प्रवासी बाहर जाकर कमाया हुआ धन जब अपने परिवार वालों को भेजता है तो उसे Geography यानी भूगोल की भाषा में उसे कहते हैं हुंडी। ये भी ध्यान रखें, क्या कहते हैं उसे? हुंडी कहते हैं। यहाँ पर आया था शब्द, ये देखो हुंडी, क्या कहते हैं उसे? हुंडी कहते हैं, ध्यान रखें। इन हुंडियों से उनके बच्चों की पढ़ाई होती है तथा विवाह संबंधी आदि कार्य किए जाते हैं। कोई भी प्रवासी है वो अपने प्रारंभिक मूल स्थान को छोड़कर बाहर जा रहा है और बाहर जा रहा है तो फिर कमा कमा कर पैसों को तो भेजेगा परिवार को चलाने के लिए, तो फिर प्रमुख जो काम है, ठीक है, फिर उनके परिवारों की जो भी आवश्यकता अनुसार कार्य किए जाते हैं। बस ये आपको लिखना है आर्थिक परिणाम है, ठीक है, इस तरीके से। दूसरा है आपके सामने जनांकीय परिणाम। जनांकीय, जनांकीय का सीधा सा मतलब समझो जनसंख्या से, कि लगातार जनसंख्या बढ़ रही है, ठीक है, लगातार जनसंख्या बढ़ रही है, तो, तो ये परिणाम में आप लिख सकते हैं जनसंख्या, जैसे प्रवास के कारण देश की जनसंख्या में परिवर्तन। अब वो क्या है, जैसे कोई प्रवासी गांव से यदि शहर में जा रहा है तो शहर की जनसंख्या बढ़ जाएगी, अगर कोई प्रवासी शहर से गांव में आ रहा है तो वहां की जनसंख्या कम हो जाएगी और यहाँ बढ़ जाएगी, ठीक है, समझ रहे कहने का मतलब। जैसे यही है दोस्तों, जैसे एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में लोग प्रवास कर रहे हैं तो वहाँ की जनसंख्या बढ़ जाएगी। जैसे मान लो जयपुर अपना एक जयपुर राजस्थान की राजधानी है जयपुर, ठीक है, तो वहाँ पर अधिक लोग जा रहे हैं तो मतलब जयपुर की जनसंख्या बढ़ गई, ठीक है, और बाकी कम हो गई, तो ये प्रवास मतलब जनसंख्या में परिवर्तन होता रहता है। तो आप लिख सकते हैं जनांक के परिणाम में कि प्रवास के कारण देश की जनसंख्या में परिवर्तन होता है। किसमें परिवर्तन? जनसंख्या में परिवर्तन होता है। जनांक का मतलब सीधा सा जनसंख्या से लगाना आ जाएगा समझ में। गांव से कोई प्रवासी शहर जाता है तो शहर की जनसंख्या बढ़ जाती है, ठीक है। और महाराष्ट्र राज्य में सबसे ज्यादा प्रवासी आते हैं। किस राज्य में जो है सबसे ज्यादा प्रवासी आते हैं? तो महाराष्ट्र राज्य, ये याद रखना दोस्तों। चलो उसी प्रकार से देखो आगे हैं आपके सामने एक है सामाजिक परिणाम। कौन सा परिणाम? सामाजिक परिणाम। प्रवास के कारण लोगों के बीच में नए विचारों का विनिमय होता है, ठीक है। जब सामाजिक परिणाम का मतलब समाज में, अब कोई प्रवासी अपने प्रारंभिक मूल स्थान को छोड़कर किसी अन्य स्थान पर जा रहा है, ठीक है, तो वहां पर शिक्षित भी लोग मिलेंगे, अशिक्षित भी लोग मिलेंगे, और आपस में होगा विचारों का आदान प्रदान कि आप कहाँ से हो, मैं यहाँ से हूँ, मैं यहाँ से हूँ, आपके वहाँ पर कौन कौन सी फसलें बोई जाती हैं, आपके वहाँ पर जो रीति रिवाज कैसा है, ठीक है। तो विचारों का आपस में जो है वार्तालाप होगा, विचारों का आदान प्रदान होगा, जिसके कारण जो है वो शिक्षित लोग, जो अशिक्षित लोग लोग होंगे, ठीक है, उनमें भी अनेक तरीके से दिमाग जो है उन्हें शिक्षा मिलेगी एक तरीके से। जो शिक्षित लोग हैं वो कहेंगे हमें हमारे इस प्रकार से जो है वो गाँव के अंदर कुरीतियाँ चलती हैं, तो वो कहेंगे कि गलत है, बाल विवाह नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आपस में एक तरीके से हम कह सकते हैं सामाजिक परिणाम में देखो प्रवास के कारण लोगों के बीच में नए विचारों का विनिमय होता है, नए विचारों का आदान प्रदान होता है। नए विचारों के कारण ही रूढ़िवादी लोगों में कमी देखने को मिली है और प्रमुख गांव में चलने वाली प्रमुख कुरीतियां समाप्त हुई है, जैसे बाल विवाह हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि भाई सामाजिक परिणाम भी एक तरीके से प्रवास का एक परिणाम है, जिसके कारण समाज में लो है लोगों का आपस में क्या होता है, विचारों का आदान प्रदान, विचारों का विनिमय होता है। अगला है पर्यावरणीय परिणाम। अब पर्यावरणीय परिणाम क्या निकलता है? पर्यावरणीय परिणाम दोस्तों, पर्यावरणीय परिणाम में देखो पर्यावरण प्रदूषण फैल रहा है। देखो लगातार प्रवास के कारण जनसंख्या के साथ साथ वाहनों की संख्या भी बढ़ती है। अब लोग स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जा रहे हैं तो भाई आपको पता है वाहनों में बैठ के जाएंगे, ठीक है, कोई बस में जाएगा, कोई रेलगाड़ी में जाएगा, कोई किस में जाएगा, टेम्पू में जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या है, जनसंख्या भी बढ़ रही है, इधर वाहनों की संख्या भी बढ़ रही है। अब लगातार जनसंख्या बढ़ रही है, इधर वाहनों की संख्या बढ़ रही है, तो प्यारे मित्रों वाहनों की संख्या बढ़ रही है तो बताओ ध्वनि प्रदूषण होगा नहीं होगा? टी टी टी, ओके टी टी, ध्वनि प्रदूषण हुई, ठीक है। या फिर वाहनों के नीचे से निकलने वाला धुआं, ठीक है, फैक्ट्री, लगातार जनसंख्या बढ़ रही है तो इधर रोजगार की तलाश में फैक्ट्रियां, फैक्ट्रियों की संख्या बढ़ेगी, ठीक है, उद्योगों की उद्योगों की संख्या बढ़ेगी, तो जिसके कारण क्या होगा, प्रदूषण ही प्रदूषण होगा। तो ये है पर्यावरण परिणाम, मतलब पर्यावरण एक तरीके से प्रदूषित हो जाएगा। लगातार प्रवास के कारण जनसंख्या के साथ साथ वाहनों की संख्या भी बढ़ती है, जिसके कारण ध्वनि प्रदूषण होता है, वायु प्रदूषण होता है। बढ़ती जनसंख्या से गंदी बस्ती का निर्माण होता है, गंदी बस्ती जिससे कूड़ा करकट भी बढ़ जाता है। तो इस तरीके से पर्यावरण परिणाम है, ठीक है। तो ये प्रमुख प्यारे मित्रों चैप्टर था, बिल्कुल इजीली आपके समझ में आ गया होगा। छोटा सा टॉपिक है, जो यहाँ से प्रश्न बनते हैं, समझने वाली बातें हैं, वो मैंने करवा दिया है। चलो तो फिर मिलते हैं वापस आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें, और हाँ नोट्स आप जरूर ले लेना प्यारे मित्रों, ठीक है। अभी भी आपके पास टाइम है, और अगर अच्छे मेरिट में आना चाहते हैं, अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो नोट्स को जरूर पढ़ें। पिछली बार भी हमारा रिजल्ट पूरा हंड्रेड में से हंड्रेड रहा है, ठीक है। आपको विश्वास नहीं होता है तो चैनल की एक बार आप जो है शॉर्ट लिस्ट में जाकर देखो, ठीक है। बहुत से जो है प्रिय विद्यार्थियों ने जो है पूरे Geography के अंदर सौ में से सौ नंबर लेके आए हैं, और कुल परसेंटेज की बात करें तो 98 प्रतिशत, नाइन्टी सेवन प्रतिशत बनाए हैं, ठीक है। चलो ओके।